मध्य प्रदेश चुनाव दो हज़ार तेईस के लिए सत्ता की दावेदारी की बीजेपी और Congress के बीच जमकर होड़ मची हुई है। मध्य प्रदेश में चुनावों की तारीखों का ऐलान अभी हुआ भी नहीं कि बीजेपी अपना पहला दाव पहले ही चल चुकी है, अपनी पहली उम्मीदवारों की लिस्ट निकालकर। तो अब बारी है Congress के दहले की। Congress भी फूंक फूंक कर कदम बढ़ा रही है। दोनों दल सबसे ज्यादा जोर उम्मीदवारों के चयन पर दे रहे हैं। दिल्ली में Congress की चल रही स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक में चीफ कमलनाथ ने Congress के सौ उम्मीदवारों के नाम तय कर लिए हैं, यानी Congress सीधे जंबो लिस्ट जारी करेगी। बीजेपी की तुलना में Congress सीधे एक बड़ी लिस्ट जारी करने जा रही है। तो वहीं आपको बता दें कि बीजेपी उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर चुकी है, जिसमें उनतालीस नाम थे, जिसमें सिंधिया समर्थक का टिकट भी कटा। अब पार्टी पचास से ज्यादा उम्मीदवारों की दूसरी सूची जारी करने की तैयारी में है। इसके लिए दिल्ली में राज्य के प्रदेश अध्यक्ष विष्णु दत्त शर्मा और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की प्रमुख नेताओं के साथ बैठक भी हो चुकी है। बैठक खत्म होने के बाद पीएम नरेंद्र मोदी को मीटिंग से बाहर निकलते हुए भी देखा गया। एक तरफ बीजेपी पहली सूची जारी करने के बाद दूसरी सूची को लेकर तैयारी कर रही है, तो वहीं Congress भी उम्मीदवारों के चयन में जुटी है। इस बात की संभावना जताई जा रही है कि सौ से ज्यादा उम्मीदवारों की पहली सूची Congress जल्द ही जारी कर सकती है। इसके लिए स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक भी हो चुकी है। पार्टी सूत्रों की बात पर भरोसा करें तो जो सौ से ज्यादा उम्मीदवारों की सूची आने वाली है, उसमें करीब साठ विधायक होंगे, तो वहीं चालीस नए चेहरों को जगह दी जाएगी। मीडिया रिपोर्ट्स के बाद खास बात तो ये है कि कमलनाथ फिलहाल दिल्ली में है, लेकिन वो सोलह सितंबर को राजधानी भोपाल में एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। ऐसे में राजनीतिक जानकारों का मानना है कि कमलनाथ इस दिन ही पहली लिस्ट जारी कर सकते हैं। Congress इस बात का भी ख्याल रख रही है कि जिस तरह से बीजेपी की पहली लिस्ट के बाद विरोध देखने को मिला था, ऐसे में इस तरह की चीजों का सामना उसे ना करना पड़े, इसलिए Congress इस बात को भी संभाल कर चलना चाहती है। मध्य प्रदेश में साल के आखिर में विधानसभा चुनाव होने हैं। इससे पहले भी दो हज़ार अठारह में Congress की सरकार बनी थी, लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया के पार्टी छोड़ने के बाद कमलनाथ की सरकार गिर गई थी और मार्च दो हज़ार बीस में बीजेपी से शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री की कुर्सी पर दोबारा काबिज हुए। लेकिन इस बार दोनों ही पार्टियां सत्ता को किसी भी हाल में गंवाना नहीं चाहती हैं। दोनों की अपनी अपनी रणनीति चल रही है, दोनों की बैठकें चल रही हैं, लेकिन देखना ये खास होगा कि उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करने वाले दावे कितने कारगर होते हैं इस विधानसभा चुनाव में।
N B T online की रिपोर्ट।